हाँ जी साथियों, lovely farming YouTube channel में आपका स्वागत है। ये चप्पन कद्दू की फसल अब 20 दिन की हो चुकी है। इसमें नराई गुड़ाई का काम कंप्लीट हो गया। उसके बाद मिट्टी चढ़ाने वाला काम चालू है। मिट्टी चढ़ाने से पहले इसमें डीएपी और पोटाश का छींटा दे दिया था नालियों में। लगभग 25 से 30 किलो प्रति एकड़ डीएपी और 15 किलो पोटाश का छिट्टा इसमें दे दिया था। उसके बाद इस तरीके से कसी से पौधों की जड़ों के पास मिट्टी लगा रहे हैं, जिससे डीएपी और पोटाश पौधों को अच्छी तरह से मिल जाएगी और पौधों के तनों को पूरी मजबूती मिलेगी, जिससे पौधा नाली में नहीं आएगा और और पौधे के तने को डायरेक्ट पानी नहीं लगेगा। जो भी पानी है वो जड़ों के द्वारा सीलन से पौधों को मिलेगा। जर्मिनेशन के बाद ये फसल को दूसरा पानी है, यानी कि पहले जो पानी में इसका जर्मिनेशन हो गया था, उसके बाद ये अब दूसरा पानी चप्पन कद्दू को लगा रहे हैं। और इसमें हर दूसरे दिन बाद स्प्रे की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि इसमें सफ़ेद मच्छर बहुत ज़्यादा अटैक करता है, जिससे ये सारी फसल में वायरस आ जाता है और सारी फसल ख़राब हो जाती है। और पंद्रह दिन के बाद इसमें फंगीसाइड की ज़रूरत पड़ती है। हर पंद्रह दिन के बाद इसमें इंसेक्टिसाइड के साथ फंगीसाइड मिलाकर स्प्रे कर दी जाती है।